नमस्कार विवर्स जीनीज 24 येन की ग्वालियर रेलवे के एक सफाई करमचारी के बालक ने राश्ट्रिय बुशु खेल प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल पाकर ग्वालियर का नाम किया रोशन गुदड़ी के लाल ऐसे होते हैं यह सिद्ध कर दिया है सफाई करमचारी के बेटे लक्ष ने जिसमें स्टीमिस संसाधनों के होते हुए भी कन्या कुमारी में आयो जित 21 वी राश्ट्रि बुशु चैंपियंशिप में सब जूनियर बुशु खेलियोगिता के के लगातार प्रेक्टिस करने वाले और आटवी कक्षा में पढ़ रहे 14 साल के लक्ष का लक्ष है कि वह एशियन गेंश में भाग ले और वहां भी इसी तरह का प्रदर्शन करते हुए गोल्ड मैडल हासिल करें प्रतेयों के था क्या थी नेशनल बूशु में इसमें कितने बच्चों ने भाग लिया था जिस जिन से आपकी फाइट होई आपने कितने बच्चों को उसमें हराया बीस से पच्चिस बच्चों को आपने अलग-अलग लेबल पर जा करके हगा है तो वहां पर आपके साथ में कौन-कौन गैदा परिवार से परिवार से कोच गए थे तो यह कोच जो आपको सिखाते थे कितने घंटे आपको डेड़ी यहां पर ग्वालिर प्रेक्टिस करात चर्वाल परिष्टल करें से का बात करेंथार और कि इनीम कर कि अंगए हां था जिर यहांट जाइस पर प्रटो करते थे लिए घंट से यहां से हैं और हमारी के लाशती काफी दिस्टेंस में तो इसके घरवाले इसके दाथी इसको डेली चोड़ने याना चेड़ने लेके आना ओटों से सफर करना यह बहुत बड़ी एक लाड़ी के लिए बहुत बड़ा परश्रम होता है हर कोई लाड़ी इस तरह नहीं कर पात और दो इवेंट मैस नहीं ड्राउंट मेडल प्राफ करें बूशू चेंपियंशिप बहुत बड़े लेबल पर होती है इसमा कम सगम बारा सुप बारा सुप से भाग लेते हैं चुदा साल तक की यह प्रचपता होती है साथ साल से लेकर चुदा साल तक की दो भागां में इसकी तरह से कितने बच्चे और रहें जो आपको लगा आगे चल करके और अच्छा नाम करें इसकी तो आपका कहने का मनलब यह कि कराटे में भी अच्छा सांधार केरियर हो सकता है अगर आप नेशनल खेलते हैं सीनियर इवेंट में तो आपको मद पर देखो केंद सरकार पर सुमिली हो सब्धार का कराटे के इव में घृस लाटे में करता है और रता मतलब भूशू में के साथ और कराटे के यह कालियात घ्र startups करता है कि आम लोगों को यह चीज नहीं मालब होती है इतने सारे त्यारों के साथ जब यह सीखते हैं बच्चे तो उनके लिए कुछ सेफ्टी के लिए कुछ बबस्ता की जाती है यह कई वर घाय भी आते हैं गायने इनको इस तरह के प्यत्र ही सखा जाता है आप मुवन इतने क्या सोच रखता है सोच रखा हुआ है इसके लिए कि काफी ट्रेनिंग करेगा इसके बाद इंटरनेशनल और इसन गेम दें भी यह जाएगा अच्छा जो ओलम्पिक गेम होते हैं जिसमें उसमें भी इसका कुछ इस्तान है यह तो उसमें पेजने की तैयारी आप लोग कर अब इस बच्चे को और कितना मैनत करना पड़ेगी उसके लिए और आप लोगों को इसको सिखाने के लिए इसको कम से कम 6 गंडे मैनत चाहिए 6-8 गंडे पर दे तब यह उसके लिए क्वालिफाय होगा अच्छी बात है पढ़ाई करना चाहिए लेकर आगर आप 50% पढ़ करने से सबसे जाएं कि सब्सक्राइब बच्चों को करना चाहिए आज की समाचारों में बस इतना ही फिर मिलेंगे तब तक लिए नमस्कार